बच्चों अस्सलाम वालेकुम। बच्चों ngadiring class fourth SST chapter number 9 new chapter खुरे यंती दुल हाजिर सोसत के पेज नंबर इन 73। तो बच्चों इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे forests and wildlife of India. Forest जंगलात जशन जंगलात ला सारे बहुत सारे फॉरेस्ट हैं, इसीलिए फॉरेस्ट कहा गया है, जंगलात को कहा जंगलात कहा गया है। And wildlife of India और जंगली ज़िंदगी, wildlife, wildlife mean जंगली ज़िंदगी। Let us learn about the chapter पंगते सिलचन नेचुरल वेजिटेशन, कुदरती जो वेजिटेशन होते हैं सब्जियां वो क्या होते हैं। टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट, कितने किस्म के फॉरेस्ट है, जंगलात हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट और जंगल की अहमियत क्या है। फॉरेस्ट कंजर्वेशन, कैसे हमने फॉरेस्ट जंगलात को बचाने हैं। वाइल्ड लाइफ ऑफ इंडिया, जंगली ज़िंदगी ऑफ हिंदुस्तान की जंगलाती ज़िंदगी। For example wildlife, wildlife जैसे जंगल या ज़िंदगी बचाओ। फॉर एग्जांपल जंगल में जो रहने वाले एनिमल्स होते हैं वो क्या करते हैं, बर्ड्स होते हैं, वो जंगल में ज़िंदगी बसर करते हैं, तो जैसे wild life. Wild life conservation, उन, उनको कैसे बचाना है, जंगली जानवर को या जंगल में रहने वाले जानवर को कैसे बचानी है। Let us begin, चलो हम शुरू करते हैं। Can you tell how long it takes for a saplings to grow into a plant? यारां ज़ेरबा न्यू लो, यारां ज़ेरबा क्या आप बता सकते हैं, ज़ेरबा क्यों तो कि एक दरख्त को ग्रो होने में, सैपलिंग होते हैं जो छोटे पौधे होते हैं उनको बड़े होने में कितने साल लगते हैं। Then how many years will we need to create a forest. तो उसके हिसाब से आप सोचो एक जंगल को क्रिएट करने में, तैयार करने में हमें कितना साल लग जाएंगे। It is difficult to answer such question, ये मुश्किल है कि ऐसे क्वेश्चंस का जवाब देना। इन दिस चैप्टर, इस चैप्टर में we shall learn about the might of our forest. इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे क्या क्या फ़ायदे हैं चैप्टर्स के, हाँ कैसे कैसे चीज़ें मिलते हैं वहाँ पे। It is importance and our duty towards them, और इसकी अहमियत और हमारे क्या ड्यूटीज़ जो हमने हमारे जंगलात की तरफ देनी है, ये सारे हो गए ड्यूटी, हमारे काम, क्या कौन से कौन से काम हमें अंजाम देना है ताकि जंगलात को बचाया जा सके। सबसे पहला गया नेचुरल वेजिटेशन, कुदरती पेड़ पौधे। नेचुरल वेजिटेशन, नेचुरल वेजिटेशन जैसे वो पेड़ पौधे जो इंसान की मेहनत के बगैर उगता हो उसको नेचुरल वेजिटेशन कहा जाता है। Plants in general are called vegetation, जो प्लांट्स होते हैं पेड़ पौधे होते हैं उनको वेजिटेशन कहा जाता है। Plants that grow naturally without human effort are called natural vegetation. वो पेड़ पौधे जो इंसान के मेहनत के बगैर कुदरती तौर पर उग जाए उसको नेचुरल वेजिटेशन कहा जाता है।
Plants are gift of nature. जो पेड़ पौधे हैं वो कुदरत की क्या है, तोहफा है हमें। They vary according to the factors like climate condition, soil, altitude and rainfall. ये जो पेड़ पौधे उगते हैं वो कुछ फैक्टर्स है, वजूहात है, उसके बिना पर उगते हैं। मिसाल के तौर पर क्लाइमेट, आब हवा की कंडीशन के हिसाब से, मिट्टी के से है, मिट्टी के हिसाब से, एल्टीट्यूड और हाइट की वजह से ज़मीन के, एंड रेनफॉल और बारिश के फैक्टर जो है वो बारिश की वजह से, जहाँ बारिश कम होते हैं वहाँ पे कुछ पेड़, कुछ और पेड़ पौधे होते हैं, जहाँ बारिश ज़्यादा होते हैं वहाँ पे अलग किस्म के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। As this factor are vary from place to place, जैसे कि ये सारे वजूहात मुख्तलिफ मुकामात पर मुख्तलिफ हैं। There is a wide range of natural vegetation that grow in India. Hindustan में इसके सबब हिंदुस्तान में बहुत से रेंजेस है किसके, वेजिटेशन के जो हमारे कंट्री में उगते हैं। Large area of land with plants and trees are called forest. काफ़ी तादाद की ज़मीन जहाँ पे पेड़ पौधे उगे हों, ट्रीज उगे हों, उसको फॉरेस्ट कहा जाता है। फॉरेस्ट आर नेचुरल रिसोर्स, ये जंगलात क्या है, कुदरती वसाइल है, रिसोर्स है। We depends on them for many of our needs. हम सारे हमारे बहुत से ज़रूरतों के लिए हमें, हमें इस पे डिपेंड रहना पड़ता है या कि हमें, हम उस पर डिपेंड हैं। Forest like air, water and sunlight are renewable resource. जैसे कि जंगलात वो forest like air, water and sunlight are renewable resource. जंगलात, एयर, पानी और सूरज के रोशनी, ये सारे क्या है, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है, रिन्यू सॉरी रिन्यूएबल रिसोर्स है, उनको हम बार बार इस्तेमाल में ला सकते हैं। ऑन द अदर हैंड, उसी तरह resource like petrol and coal and coal are non renewable as they can be use it up completely over a period of time. जैसे कि इन चीज़ों को एक बार इस्तेमाल किया, हम उसको दोबारा इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। जैसे कि पेट्रोल और कोल, तेल ना और दसोल, उसी तरह शिंग, लकड़ी एक बार जलाया उसको हम दोबारा इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। छानदुल से नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, वो चीज़ जिसको हम दोबारा इस्तेमाल में ला सकते हैं उसको रिन्यूएबल रिसोर्स कहा जाता है। वो चीज़ जिसको हम दोबारा इस्तेमाल में नहीं ला सकते उसको नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स कहा जाता है। छाना कल हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट के बारे में।